एक फिश्वास की प्रथा वो सबना जो आज पुलंदियां चू रहा है SMC Group सन 2000 के साथ आया SMC Power Generation Limited 2003 में Government of Odessa के साथ हुए Memorandum of Understanding के तहत 4,00,00,00,00 उनिट का Integrated Steel Plant बना जिला जार्जुगोडा उडिसा में और 2004 में MOU साइन होने के केवल 10 महीने बाद हमने कमर्शल प्रड़क्शन किया स्पंज आयन एक लाक मेट्रिक टन बिलिट एक लाक मेट्रिक टन और स्वयम निर्मान की आठ मेगावाट इलेक्रिसिटी 2006 में शुरू हुआ दूसरा चरण जिसमें स्पंज आयन की प्रड़क्शन एक लाक मेट्रिक टन प्रती वर्ष से बढ़कर दो लाक मेट्रिक टन हुई इसी प्रकार बिलिट की प्रड़क्शन भी हुई दुगनी यानी दो लाक मेट्रिक टन इलेक्ट्रिसिटी जेनरेशन आठ मेगावाट से बढ़कर हुई तेंटीस मेगावाट आइरन ओर क्रशर की कपासिटी दो लाक टन और कोल वाशरी की कपासिटी भी हुई दो लाक टन और इसी चरण में स्थापना हुई जर्मन टेक्नोलोजी थर्मक्स QST से बनी रोलिंग मिल्की जिसकी ख्शमता है एक लाक मेट्रिक टन सरिया निकालने की पर SMC थर्मक्स QST स्टील बार्स ही क्यों? कारण सपश्ट है कवर्मन्ट से टाइअप होने की वज़ा से हमारे पास है अपनी आयन और कोल लिंकजिल्स रॉ माटीरियल आता है दुनिया की बेस्ट आयन और माइन्स और कोल ब्लॉक्स से स्पन्ज आयन बिलिट का सौ प्रतिशत इस्तमाल होता है रॉ माटीरियल के रूप में स्क्रैप का इस्तमाल बिलकुल नहीं स्टील बनाने में इस्तमाल होती है वेस्ट और सबसे मॉडर्ण टेक्नियक्स बिलिट की क्वालिटी एशॉरंस के लिए इस्तमाल होता है स्पेक्ट्रोमीटर और हर एक स्टेज पर होती है कड़ी चार्च हम बनाते हैं सरिया उस मानक पर जो government of India ने हाल ही में तै किया है जिसमें carbon 0.17 से 0.23, manganese 0.30 से 0.60, phosphorus 0.05 और sulfur 0.05 SMC का ये मानना है की infrastructure segment में growth और expansion का काफी long term scope है इसलिए company का aim है steel और power sectors में अपनी एक अलग पहचान बनाना क्योंकि हमारे साथ है experienced और futuristic management team और एक dedicated workforce SMC सरिया जो बना है 100% integrated plant में जो बना है cable high grade iron ore से जिसमें phosphorus और sulfur की मात्रा 0.090 प्रतिशत से कम है जो गुजरता है कड़े quality test control से German technology thermax QST से बना SMC सरिया